तूटने लगे होसले तो याद रखना बिना मेहनत के तक तो ताज नहीं मिलते और ढूंड लेते हैं अधेरों भी मंजिल अपनी क्योंकि जुगनों कभी रोसनी के महताज नहीं होते हैं क्लास 11 में कितना सब्जेक्ट में पास मतलब कितना से ने पास होना जरूरी है कितना पासिंग मार्स है क्योंकि आप सभी का मेट कर रहे हैं हम लोग कितना सब्जेक्ट में पास होना जरूरी है आप सभी के पितारते मन में जरूर होगा सर कैसे कितना नमर लाएंगे कि हम और चनल पर पहली पार आया है तो सब्सक्राइब जरू कर लें धुवादार दर्फिस तयारी हो रहा है तियारी सुरू कर दो क्योंकि आप लोगों का अच्छे वीडियो आप पूर रहें उसको देखो देखो देखिए आप लोगों का जो 11 एक्जाम 22 अभी हो रहा है मतलब ह होने वाला है सतर तरक से सुरू होने वाला है ठीक है टोटल पांच बिसायों का आप लोगा एक्जाम होगा 5 सब्जेक्ट का एक्जाम होने वाला है सुन लो मेरे मेरी बात को ध्यान से जिसमें आप लोगों को पांच बिसायों का एक्जाम होगा एक्स्ट्रा कोई सब्जे यह है must pass in four subject चार बिसायों में पास करना अनिवार है अगर चार बिसायों में पास करते हो तो ही आप 11 क्लास से आगे जाकर 12 में जा पाओगी वरना नहीं जा पाओगे ठीक है लेकिन नहीं बाला तो सवाली उपन नहीं होता क्योंकि आप लोग अच्छे से पढ़ाई कर रहे ह हो और अच्छे एच्छे वीडियो भी देख रहे हो देखिए तो चार बिसे में पास होना जो रही है अब रहाबात ये सद्गा नमबर लाना पड़ेगा कितना नमबर का एकजाम होगा तो देखो आप लोगा फूल मार्ट से 50 कितना 50 मार्टस का एक विसाय का एकजाम होग जिसमें 40 नमबर का आप लोगा objective exam होगा और 10 नमबर आप लोगो internal assessment के तौर पर school से मिलेगा अब यह depend आप पर करता है कि school में आपका बीवेर कैसा है तो 10 में से हो सकता है किसी को 8 मिले किसी को 9 मिले किसी को 10 मिले ठीक है यह depend करता है उस आप लोग का बीवेर पर school के teacher पर लेकिन यह 40 का 40 आप लोग के हाथ में है और यह objective exam जो 17 नमबर का objective पूछ जाएंगे तो sir हम लोग को pass करने कर यह बताए क्या अलग से 40 में pass करना पड़ेगा और 10 में भी pass करना पड़ेगा नहीं आप लोग का सुन लो passing marks है कोई भी exam का passing marks 33% होता है बोड exam का आप लोग का उतना ही है किसी एक बिसमी साड़े 16 नमबर लाते हो तो आप pass कर जाओगे ठीक है अब साड़े 16 में माल लिजे सर हम 40 में से 50 40 में से सर हम अगर माल लिजे 10 नमबर ला पाते हैं तो sir क्या हम फेल हो जाएंगे मैं फिर से बता दूं यह साड़े 16 नमबर आपको 50 में लाना है यह दोनों सोलों चोड़ो 16 भी आता है तो उसको एक नमबर ऐसी भी देदेगा पास कराने के लिए दिए आधा नमबर देगा तो अगर आप चालीस में से अगर सिर्फ आठ नमबर भी ले आते हो आठ को question भी सही करते हो तो भी आप पास हो जाओगी क्यों क्योंकि आप 40 में से आठ ल लाना है जिहां तो उसके लिए आपको मेहनत करो अच्छे से पढ़ो अभी से ठीक है बस यह चीज़ है और आप लोगा रिजल्ट पर मैं वेडियो अलग से बना दूँगा हाँ सुन लो 80% से उपर लाओगे तो आपको ए प्लस ग्रेड मिलेगा मतलब 50 में से 40 प्लस नमब लगता है कितना सही करें जाके तो कम से कम भया आपको आठ नौट तो सही कर नहीं होगा पास करने के लिए जमझे रहो ना तब यह अहोगा तो समझ गया आप 33% यहनि साड़े सुर नमर लाते हो पचास में से आप पास कर जाओगे और यह आपका पचास में से कह रहा हूं 40 में से नहीं ठीक है तो 40 में से अगवार 8 भी सही करते हो 9 भी सही करते हो तो भी आप पास हो जाओगे हुई टेंसन खतम खतम होगा तो लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना और जिस प्रकार से तयारी कर रहे हैं तयार में जूर जाओ और एक्जाम में जाकर तबाही मचागर क्या ना ठीक है चलिए तो लब यू आल थैंक और लफ यू विकलत थैंक फिर नाइस प्रेम जल मिलेंगे तब तक लिजा हैंद वंदे मातरम